नमस्कार, आदाब। मैं Bishwanath Dutta vitamin M music station से आप सबों का इस्तकबाल करता हूँ। आज हमारे बीच हमने दो ऐसे कलाकारों को आमंत्रित किया है जो हमारे दोनों तरफ बैठे हुए हैं और कुछ खास विषय पे मैं इन लोगों को इन लोगों से जानना चाहता हूँ और वो आप लोगों से मैं आइए मैं आप लोगों को इनसे रूबरू करवाता हूँ। हमारे दाहिने तरफ जो हमारे बैठे हुए हैं हमारे गीतकार, बहुत ही प्रसिद्ध गीतकार Akhtar nafe जी हैं और हमारे बाएं तरफ बॉलीवुड के प्लेबैक सिंगर श्री Nitesh Raman जी।
बहुत बहुत शुक्रिया।
आप दोनों का इस्तकबाल और स्वागत है। मैं आज इस विषय पर चर्चा करने इन लोगों को बुलाया हूँ। वो विषय Geet, Gazal और Gayeki, इसके क्या फ़र्क है, इसमें क्या अंतर है, ये समझ समझने के लिए हमने इन दोनों को आप लोगों के बीच बुलाया है। मैं Akhtar nafe जी, मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि दर्शकों को आप ये बताएं कि गीत को लिखने के लिए कौन सा तरीका इस्तेमाल किया जाता है।
जी बिल्कुल।
मतलब मेरे पूछने का मतलब ये है कि जिस तरह शायरी लिखते हैं या फिर धुन जिस तरह से गाई जाती है, क्या इसे उसी तर्ज पर गीतकार लिखते हैं या गीतकार खुद तर्ज बनाकर लाते हैं? क्योंकि बहुत सारे गीतकार ऐसे हैं जो इस चीज़ को नहीं जानते कि इसका सही तरीका क्या है और कैसे लिखा जाता है।
<clears throat> बहुत बहुत ज़रूर ज़रूर ज़रूर।
आप कृपया इस पर मार्गदर्शन जनता को बताएं।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और ये आपने काफ़ी उम्दा सवाल किया है और ये बात सच है कि बहुत सारे गीतकार ये चीज़ नहीं जानते हैं कि गीत को लिखने का सही तरीका, जो नए लोग हैं, जो नए लोग हैं, जो लिखने की कोशिश करते हैं, जो शुरुआत कर रहे हैं, उन्हें पता नहीं है, तो मैं उन्हें समझाने की कोशिश करूँगा और बताने की भी कोशिश करूँगा कि गीत लिखने का सही तरीका ये है कि आप ऐसा नहीं कर सकते कि ये शेर व शायरी की तरह भी लिख सकते हैं और अपनी धुन बनाकर भी लिख सकते हैं।
जी जी। जी।
बहुत सारे गीतकार ऐसे होते हैं जो अपनी धुन खुद बनाकर लिखते हैं, लेकिन बहुत सारे गीतकार ऐसे होते हैं जो यूं ही शेर व शायरी की तरह लिखते हैं।
जी। जी जी जी।
आ, लेकिन मैं ख़ुद हूँ एक जो मैं ख़ुद अपनी धुन बनाकर लिखता हूँ और मैं ख़ुद अपनी धुन बनाकर लिखता हूँ।
आप खुद भी एक गीतकार हैं, आप खुद भी एक गीतकार हैं। जी।
आ, वो बात अलग है कि इस धुन का कोई मतलब नहीं होता है।
और बाद में उस धुन को मतलब यूँ ही नकार दिया जाता है क्योंकि धुन बनाने का काम हमारा नहीं है, हम लिरिसिस्ट हैं, हम गीतकार हैं। हाँ, हमा हमें इतना हक मिलता है कि हम उस धुन को बनाकर लिख सकते हैं, लेकिन वो धुन
गीतकार वो Music डायरेक्टर का जो है वो उनका काम नहीं होता।
Music डायरेक्टर काम है क्योंकि अ, सात सुर में सजाना उस गीत को और धुन बनाने का काम जो होता है वो Music डायरेक्टर का होता है और Music डायरेक्टर ही अ, गीत के धुन बनाते हैं।
जी।
क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि जब कोई गीतकार अ, किसी Music डायरेक्टर के पास अ, काम माँगने के लिए जाता है तो अपना लिखा हुआ जो भी होता है वो उसे पढ़ के सुनाता है। Music डायरेक्टर ये कभी अ, पसंद नहीं करेंगे कि हमें कोई गाकर बताए। और कई बार ऐसा होता है कि अगर किसी डायरेक्टर या प्रोड्यूसर से काम माँगने कोई गीतकार जाता है तो उसको मजबूरन गाकर सुनाना पड़ता है। क्यों तो ये अ, मेरे ख़्याल से अ, इसको लिखने का सही तरीका मैं ये नहीं बोलूँगा, आप कैसे भी लिख सकते हैं, शेरो-शायरी के अंदाज़ में भी लिख सकते हैं और अ, धुन बनाकर भी लिख सकते हैं। वो अलग चीज़ है कि आपका धुन बनाया हुआ वो किसी काम का नहीं होता है, बाद में उसे Music डायरेक्टर बदल देते हैं।
ख़ास तौर से जो आजकल के जो गीतकार हैं उसको गीत लिखने के लिए जो है वो क्या उसकी आधार होनी चाहिए या फिर क्या उसका उसमें पेशगी होनी चाहिए, उसके पीछे क्या होना चाहिए, विचार होना चाहिए, वो ही मेनली दर्शक वो जानना चाहते हैं आपसे,
विचार अ, विचार अपने-अपने होते हैं।
या फिर किस आधार पे आप इन गीतों का निर्माण करते हैं?
किस आधार पर निर्माण करते हैं, तो हमें तो सिचुएशन जो भी हो अ, गीत लिखने का तरीका ये होना चाहिए कि आप जो चीज़ लिख रहे हैं उसके उसमें कुछ बात होनी चाहिए।
जी जी जी
सीधे-सीधे मैं आपसे अ, प्यार करता हूँ, तू मेरे दिल में है, इस तरह के गाने अ, मेरे ख़्याल से ब आज नहीं चलते हैं और नहीं सुने जाते हैं, 90s में ये गाने काफ़ी चलते थे।
जी जी जी।
तो कुछ बात ज़रूर होनी चाहिए आपके लिरिक्स में अ, उन शब्दों में और आपकी सोच में, आपके थॉट में कि आपने किस अ, आधार पर गीत लिखा है।
आपके उन शब्दों में। जी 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 जी।
तो ये सारी चीज़ें अ, नॉर्मल है। बाकी गीत लिखने का मैंने सही तरीका आपको यही बताया है कि आप मुखड़ा होता है और अंतरा होता है। तो मुखड़ा जब आप 4 लाइन शुरू की आप शुरू करते हैं किसी अ, थॉट पर तो अ, जैसे आप किसी फूल पर गीत लिख रहे हैं तो आपने शुरू किया तो उसको अ, 4 लाइन आपकी मुकम्मल होगी तो मुखड़ा होता है। उसके बाद फिर अंतरे की लाइन होती है, 2 अंतरा और 1 मुखड़े से गाना अ, मुकम्मल होता है।
नहीं, वो तो वो तो वो तो वो जी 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 जी।
बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता है ये चीज़, तो ये चीज़ें।
अच्छा, मैं Nitesh Raman जी, मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि आपने तो बहुत सारे फ़िल्मों में गाए हैं, आप बॉलीवुड के मशहूर प्लेबैक सिंगर में आपका भी एक अपना एक ओहदा है, आपका एक नाम है। मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि गीत और Gazal इसमें क्या फ़र्क है? आप क्या समझते हैं कि गीत और गज़ल जो है, इस दोनों के बीच अगर हम जानना चाहें या जनता जानना चाहे तो आप इसको कैसे बयां करेंगे? जी।
गीत और <clears throat> गज़ल के लिए फ़र्क जानना हो तो दो लिहाज से हम फ़र्क देख सकते हैं। एक तो लिखावट और उसकी गायकी, यानी संगीत, गायकी और एक लिखावट।
जी।
<clears throat> तो गीत आम तौर पे किसी न किसी सिचुएशन के ऊपर लिखी जाती है। कोई फ़िल्म हो, कोई भी सीरियल हो या कोई ऐसी चीज़ हो जो पिक्चराइज़ हो रही होंगी, उसके पीछे एक स्टोरी होगी और इस स्टोरी में जहाँ पर गीत आने होंगे उसके पीछे कोई सिचुएशन होगी जिस पर गीत लिखे जाते हैं और गीत इस तरीके से सिंक्रोनाइज़ होने चाहिए कि वो सिचुएशन को कैटर करे, उसकी भरपाई कर सके, उसके साथ जुड़ा रहे। तो लिखावट ऐसी होती है। लेकिन गज़लों में जो गज़ल लिखे जाते हैं वो मूड के ऊपर लिखे जाते हैं, सिचुएशंस उसमें मायने नहीं रखते, मूड के ऊपर लिखे जाते हैं।
जी। जी, जी।
और ऐसा हो सकता है कि जो उसके शेर हैं पिछले शेर से बिल्कुल अलग मुख्तलिफ हो सकते हैं, अलग अलग सिचुएशंस के शेर हो सकते हैं, लेकिन गज़ल एक ही होगी।
जी।
ये लिखावट के तौर पे हम ऐसे समझ सकते हैं गीत और गज़ल में।
जी, जी।
जहाँ तक गायकी की बात है तो गीत को आम तौर पे उसके धुन और उसकी गायकी जो संगीत होते हैं वो आम लोगों की समझ में आ जाए, इसलिए उसे थोड़ा सहज और थोड़ा हल्का बनाया जाता है।
अच्छा नितेश जी, मैं, मैं मतलब मैं समझ गया कि आप जनता को जो आप बताना चाहते हैं गीत और गज़ल के कम में क्या फ़र्क है। साथ ही साथ मैं एक चीज़ और जानना चाहता हूँ कि ये जो गज़ल की जो गायकी होती है या इस गज़ल में जो जो दो तरीके के गायक होते हैं, मतलब एक फीमेल वॉइस होती है, एक मेल वॉइस होती है, तो गज़ल में निखार पैदा करने के लिए किस वॉइस का जो है वो ज़्यादा मतलब उसका जो है उपयोग किया जाता है ताकि वो गज़ल जो है वो सुनने में लोगों को बहुत अच्छा लगे? किसकी वॉइस जो है वो इसमें फिट बैठती है, ये मैं जानना चाहता
अगर मैं ठीक समझता हूँ तो शायद आपने ये पूछने की कोशिश की है कि मेल वॉइस या फीमेल वॉइस किस आवाज़ में गज़ल ज़्यादा सटीक आती है, बैठती है, कौन सी आवाज़ में बयान अच्छा होता है।
हूँ। जी, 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 मेरे कहने का मतलब वही है कि कौन सी सटीक जी वॉइस जो है वो कौन सी सटीक होती है?
ये सवाल भी काफ़ी अच्छा है आपका कि आपने कहा कि लोगों को क्या पसंद आता है। लोगों को गज़ल का मेल वॉइस में अच्छी लगती है या फीमेल वॉइस में अच्छी लगती है? और वज़न गज़ल का जो वज़न है असली वो किसकी वॉइस में अच्छी लगती है या मेल वॉइस में या फीमेल वॉइस में?
जी जी।
तो ये आपने काफ़ी अच्छा सवाल किया है और क्योंकि जब तक सुनने वाला समझदार ना हो और कहने वाला अ, जी हम्म, जी जी जी।
वही मैं नितेश जी से मैं नितेश जी से ही मैं जानना चाह रहा हूँ कि एक्चुअली आप तो खुद सिंगर हैं, आप ये अच्छे तरीके से बयां कर सकते हैं कि मतलब मेल सिंगर की वॉइस जो है वो इफेक्टिव बैठती है या फिर गज़ल के पॉइंट
हम्म। गज़ल के हिस- जी जी गज़ल के हिसाब से ही मैं ये बोल रहा हूँ कि जब तक सुनने वाला अ, समझदार ना हो, कहने वाला कितना भी बड़ा बुद्धिमान हो, ज्ञानी हो, तो आपके कहने और सुनाने का कोई अर्थ नहीं होता है। तो इसीलिए मैं गज़ल के अ, बिना पर यही कह रहा हूँ कि अ, इसमें वॉइस आवाज़ अ, किसकी वाजिब है, ज़रूरी है।
का एक बहुत महत्व होता है।
तो मेरे ख्याल से नितेश जी आप बता सकते हैं इस चीज़ को अच्छे से।
जी जी। आम तौर पे गज़लों की बात अगर करें, उसकी Gayeki की बात करें, तो वो मूड बेस्ड उसमें रिफ्लेक्शंस होते हैं, यानी जो हमारे डिफरेंट मूड्स हैं हम उसमें बयान करते हैं गज़लों में ज़्यादातर,
जी।
जी।
गम की, उदासी की, महबूबा की, खुशी की।
हम्म।
और ये जब आवाज़ में झलकती है तो ज़्यादा दिल में उतरती है। और ऐसा देखा गया है जब से गज़लों का इतिहास Gayeki के रूप में शुरू हुआ और आज तक जो उस्ताद गज़लों के आए, उसमें ज़्यादातर ऐसा देखा गया कि जो मेल वॉइस है उसमें गज़लों की तासीर खुल के आती है और फीमेल वॉइस में एक अलग उनकी खासियत होती है जिसमें गज़ल उतने खुल के नहीं आ पाते जितने मेल वॉइस में आते हैं।
जी। मेल वॉइस जो है वो कंपेरेटिवली मेल वॉइस ज़्यादा खुल के आता है।
जैसे हमारे गज़ल के इतिहास को देखें तो जितने उस्ताद हुए, गुलाम अली साहब, मेहंदी हसन साहब, Jagjeet Singh जी, या पिछले दो तीन दशकों में जो नए गज़ल गायक आए, उस मुकाबले अगर देखें तो फीमेल गज़ल गायकों की संख्या बहुत कम है।
pankaj udaas साहब।
जी जी बिल्कुल सही फरमाया।
जी जी जी।
उन्होंने गीत की गज़ल को थोड़ा आसान और किया और आम जनता तक पहुंचाने में उनके तरीके बहुत काम आए। तो मेरा यही मानना है, बल्कि मेरा नहीं, जो इंडस्ट्री के लोग हैं उन्होंने उन्होंने यही समझा कि गज़ल मेल वॉइस में ज़्यादा सटीक सुनाई पड़ती है।
हाँ, क्योंकि जहाँ तक मुझे याद आ रहा है कि एक गज़ल गायक जो बीच में आए थे कुछ कुछ सालों पहले, चंदन दास, उनकी भी आवाज़ बहुत अच्छी लगी लोगों को, लोगों ने बहुत पसंद किया, मेल वॉइस उनकी थी, उनके गज़ल लोगों को पसंद किया। तो शायद नितेश जी आप जैसा कह रहे हैं या फिर आप जो बताना चाहते हैं कि गज़ल की जो छाया जो है वो मेल वॉइस पे ज़्यादा शूट करती है हमारे हिसाब से।
हाँ, उसमें गज़ल निखर के आती है, अंदाज़े बयां अच्छा होता है, उसमें एहसासात उभर के आते हैं और दिलों तक उतरते हैं, जो कि आवाज़ की अपनी तासीर है, खरज होता है, इसमें खरज का बहुत इस्तेमाल होता है।
जी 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 जी।
डिक्शन होते हैं, उर्दू हिंदी शब्द होते हैं, अल्फाज होते हैं जो खुल के आने चाहिए। और जो लो वाइब्रे जो लो फ्रिक्वेंसी होती है मेल की, इस वजह से वो चीज़ें ज़्यादा अच्छे से उभर के आती हैं।
अच्छा, अब ये है कि अब चलते चलते आप दोनों से एक आखिरी सवाल वो मैं करना चाहता हूँ कि आप दोनों ने एक साथ बहुत काम किया है, बहुत गीत इन्होंने लिखा है, अख्तर साहब ने लिखा है और आपने गाया भी है। तो मैं ये जानना चाहूँगा कि आपके चैनल के माध्यम से अभी आने वाले दिनों में लोगों के लिए कुछ नया, कुछ आप लोग ऐसा कुछ अगर कर रहे हैं या कुछ लेकर के आ रहे हैं आने वाले समय में, बताएंगे आप? मैं जानना चाहूँगा।
अ, मैं अ, ये बताना चाह रहा हूँ कि हम लोग लेके तो बहुत कुछ आ रहे हैं, लेकिन इसके लिए आप अपने दर्शकों से कहिए कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हम अच्छे-अच्छे गीत चैनल पर हमने डाला भी है और लोग सुन रहे हैं और हम कुछ और भी काम लेकर आ रहे हैं।
जी जी।
जैसे Gazal की बात हो रही है तो हम Gazal भी लेकर आने वाले हैं। अ, तो इसके लिए आपको हमारे चैनल पर जाना पड़ेगा, सब्सक्राइब करना पड़ेगा और
मैं भी ये दरख्वास्त करता हूँ कि मैं आपको पूरा खुलासा यहाँ कर दूँ, उससे बेहतर है कि आप हमारे साथ हमेशा के लिए जुड़ जाएं।
हम्म,
Akhtar Nafe official channel search करें, जो इसमें लिंक में नीचे मिलेगा आपको, और उसको सब्सक्राइब कर लें।
बिल्कुल।
हम जो कुछ भी करेंगे आप तक उसकी सूचना पहुंच जाएगी और यकीन मानिए कि हम हर वक्त कुछ नया, ताज़ा और आपकी सेहत में कुछ अच्छा हो ऐसा संगीत करने की कोशिश करते रहेंगे।
बिल्कुल। और अ, वही करेंगे जो दिल को सुकून पहुंचाएगा। आप अकेले में, तन्हाई में हमारे गीत सुनेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा आपको, आपके दिल को सुकून मिलेगा और आपके दिल की सुकून की गारंटी हम लेते हैं इंशाअल्लाह। तो बहुत बहुत शुक
चलिए, तो चलते चलते आप दोनों को शुक्रिया
बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।
कि आप लोग आप लोग vitamin M music station पे आए और आप लोगों ने इस विचार को रखा हम लोगों के सामने। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।
Thank you, thank you very much, thank you.
आप सबका धन्यवाद। नितेश जी आपका भी धन्यवाद और Akhtar nafe जी आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।
शुक्रिया, शुक्रिया।